तो क्या कभी आपके साथ ऐसा हुआ है कि आप कोई काम की शुरुआत करना तो चाहते थे, लेकिन काम स्टार्ट करने से पहले ही आपका काम खत्म हो गया? यदि नहीं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। इस वीडियो में मैं आज आप लोगों के लिए लेके आया हूं एक बहुत ही प्यारी सी स्टोरी, जिसको सुनने के बाद आपको पता चल जाएगा कि किस तरीके से बहुत सारे लोगों का काम स्टार्ट होने से पहले ही खत्म हो जाता है। दोस्तों नमस्कार, मैं Mukesh Singh, motivational speaker, published author, YouTuber and coach. आज आप लोगों के लिए एक बहुत ही शानदार स्टोरी लेके आया हूं जो आपको जीवन में आगे बढ़ने के लिए बहुत ज्यादा मदद करेगी। स्टोरी है दो फ्रेंड्स की, दो दोस्त थे। पढ़ाई लिखाई कंप्लीट हुई, उसके बाद में दोनों बैठ के प्लानिंग करते हैं, यार क्या किया जाए, कुछ तो काम करना चाहिए। तो दोनों में बैठ के प्लानिंग हुई, यार एक काम करते हैं, डेयरी फार्म खोलते हैं। तो बोले बोले डेयरी फार्म खोलने के लिए तो यार बहुत पैसा लगेगा। बोले नहीं नहीं, बहुत पैसा नहीं लगेगा, हम शुरुआत सिर्फ एक से करेंगे। मतलब बोले सबसे पहले हम लोग एक एक भैंस खरीदेंगे। बोले फिर उस भैंस के बच्चे होंगे, उन बच्चों को सेल करेंगे, उनके बच्चे बड़े हो जाएंगे, उस भैंस का दूध सेल करेंगे, उस भैंस का जो डंग होता है, जो गोबर होता है, उसके उपले सेल करेंगे। और इस तरीके से फिर हम एक भैंस से फिर दो भैंस कर लेंगे, फिर दो से चार करेंगे, चार से आठ करेंगे, आठ से सोलह करेंगे, और इस तरीके से पांच साल में हम एक बहुत बड़ा डेयरी फार्म खोल पाएंगे। फिर हम दूध की सप्लाई करेंगे, दूध के अलावा फिर हम खोए की सप्लाई करेंगे, मावा जिसको बोलते हैं, फिर हम पनीर सप्लाई किया करेंगे, हम पनीर बनवाया करेंगे, और इस तरीके से हमारा बहुत बड़ा काम हो जाएगा। और आज हम लोग ये काम करते हैं, ये जो आज हमने प्लानिंग की है, इस प्लानिंग के ऊपर हम अगले पांच साल तक लग के काम करेंगे और पांच साल बाद हम दोबारा इसी चाय के खोखे पर फिर मिलेंगे। दोनों दोस्तों में सहमति हुई, दोनों दोस्त अपने अपने घर चले गए। पहले दोस्त ने अपनी वाइफ को जाके अपनी पूरी प्लानिंग बताई कि हम ये ये करेंगे। पहली वाइफ ने उसकी पूरी प्लानिंग सुनने के बाद उससे पूछा, यदि पहली ही भैंस मर गई तो क्या होगा? यदि पहली ही भैंस मर गई तो क्या होगा? दोस्त ने सोचा यार ये तो बात बिल्कुल सही है, तो बोला चलो आइडिया ड्रॉप। उसने काम नहीं किया। दूसरे व्यक्ति ने भी अपनी वाइफ को जाके बताया और उसने अपना पैसे लेके काम चालू कर दिए। अभी पांच साल के बाद, क्योंकि दोनों दोस्तों का कमिटमेंट हुआ था वापस उसी दुकान पे मिलने का, पांच साल बाद दोनों लोग उसी दुकान पे मिलते हैं। तो पहला दोस्त जाके थोड़ा जल्दी बैठ जाता है, उसकी बड़ी बड़ी दाढ़ी हो रही है और बड़ी अजीब सी स्थिति है, बड़ा गरीब है। दूसरी एक गाड़ी आके रुकती है उसके पास में, मर्सिडीज। उस मर्सिडीज में से एक बड़ा स्मार्ट सा बंदा निकलता है। वो देखता है यार ये तो मेरा दोस्त है। वो बोलता है यार तेरा ये हाल कैसे हो रहा है? बोले तेरा कैसे हो रहा है?
बोला वो जो मर्सिडीज से निकला था, बोला कुछ नहीं, जो अपने पाँच साल पहले जो अपन ने जो प्लानिंग की थी उस प्लानिंग के ऊपर मैंने काम किया और आज मैं एक बहुत बड़ा इंसान बन गया। अभी देखो मेरे पास में मर्सिडीज भी है, बहुत बड़ा डेयरी फार्म भी है, सब कुछ है। बोला लेकिन तूने क्या हालत बना रखी है, तेरी कैसे ऐसे हालत हो रही है? बोले तूने काम चालू नहीं किया डेयरी फार्म का? बोले नहीं तो। बोले क्यों? बोले मैं घर गया, जाके मैंने वाइफ को बताई प्लानिंग पूरी, वाइफ ने छूटते ही बोला यदि पहली ही भैंस मर गई तो। तो बोले तूने क्या किया? बोले मैंने भी ये बोल दिया हाँ बात तो सही है, भैंस मर गई तो फिर तो आगे कुछ भी नहीं हो पाएगा। और फिर हमने वो जो आइडिया था वहीं ड्रॉप कर दिया, हम अपनी नॉर्मल जिंदगी में लगे रहे, हम अपनी नौकरी करते रहे या कोई भी जो भी काम मिला वो करने लगे। बोले तेरे साथ क्या हुआ? बोले हुआ तो मेरे साथ भी ऐसा ही था, मैं भी घर गया, मैंने भी वाइफ को जाके बताया कि ऐसे ऐसे प्लानिंग है, हम डेयरी फार्म खोलेंगे, पहले एक भैंस खरीदेंगे, उससे दो करेंगे, दो से चार करेंगे, चार से आठ करेंगे। बोले फिर क्या हुआ? बोले वाइफ ने बोली भैंस मर गई तो। बोले तुमने क्या बोला? बोले जब वाइफ ने बोला भैंस मर गई तो, मैंने बोला भैंस नहीं मरी तो। फिर उसने बोला मर गई तो, मैंने बोला नहीं मरी तो। फिर उसने बोला मर गई तो, मैंने बोला नहीं मरी तो। वो जितनी जोर से बोल जितनी जोर से बोलती थी मैं उससे और ज्यादा जोर से बोलता था। फाइनली वो एग्री हो गई, उसने मुझे पैसे दे दिए, मैंने जाके भैंस खरीदी and rest is the history. जैसे जैसे हमने प्लानिंग की थी उस हिसाब से काम किया और आज मैं आपके सामने हूं एज ए सक्सेसफुल बिजनेसमैन। आज मेरी बहुत बड़ी डेयरी फार्म है, आज मेरा दूध का काम है, खोए का काम है, पनीर का काम है और आज मैं तुम्हारे सामने हूं। तो दोस्तों इस कहानी से हमें क्या सीख मिली? इस कहानी से सीख ये मिली, जीवन में जब भी किसी काम को करने का डिसीजन लो ना, फर्म डिसीजन लो, तो उस काम को स्टार्ट करो। दूसरों के कहने से उस काम को ड्रॉप मत कर दो, उस आइडिया को ड्रॉप मत कर दो, क्योंकि कोई भी आइडिया उसके ऊपर काम करने के बाद ही पता चलता है कि वो कितना सक्सेसफुल होगा या नहीं होगा। यदि आप पहले से ही नेगेटिव थिंकिंग रखेंगे तो आप जीवन में कभी सफल नहीं हो पाएंगे। पहले व्यक्ति ने नेगेटिव थिंकिंग रखी, उसकी वाइफ ने नेगेटिव बोला, वो भी नेगेटिव के साथ में रिलेट हो गया, तो आप देख सकते हैं क्या हाल हुआ। दूसरे व्यक्ति को भी नेगेटिव करने की कोशिश की गई, लेकिन वो नेगेटिव नहीं हुआ, उसने उसकी भैंस नहीं मरी और वो लाइफ में बेहद सक्सेसफुल हो गया। तो हमेशा इस बात का ध्यान रखिएगा, समाज में बहुत सारे लोग ऐसे बैठे हुए हैं जो आपकी भैंस आने से पहले ही आपकी भैंस को मारने के लिए तैयार है। आपका कोई भी काम चालू करने से पहले ही आपका काम बंद करवाने के लिए तैयार लेके बैठे हुए हैं। वो आपके गुब्बारे को फोड़ने के लिए सुई लेके बैठे हुए हैं कि जैसे ही आपका गुब्बारा फुलाओगे वो आपके गुब्बारे को फोड़ देंगे। आप आपके अरमानों के गुब्बारे को दूसरे लोगों को सुई मत चुभोने दीजिए। यदि आप जीवन में कुछ करना चाहते हो ना, आपने डिसीजन लिया है ना, तो आप अपने डिसीजन के ऊपर काम चालू कीजिए।
लोगों की मत सुनिए। यदि आपने लोगों की सुनी ना तो आपकी भी भैंस, आपका भी काम चालू होने से पहले ही खत्म हो जाएगा। और ऐसे लोग जो दूसरों का काम चालू होने से पहले ही उनका काम खत्म करवा देते हैं, उन्हें सच में मैं ना हत्यारा बोलता हूं, क्योंकि वो किसी सपने वाले व्यक्ति के, वो किसी ऐसे व्यक्ति को जो जीवन में कुछ कर सकता था, उसका जन्म लेने से पहले ही उसको मार देते हैं, उसके सक्सेस में जन्म लेने से पहले ही उसको खत्म कर देते हैं। तो जो लोग इस कहानी को सुन रहे हैं, उन लोगों से, ऐसे लोगों से जो दूसरे लोगों को हमेशा डिमोटिवेट करते हैं, वो जीवन में कुछ भी चालू करना चाहते हो और आप उनका काम बंद करवा देते हो, अरे उनको एक बार करके देखने तो दो यार। अरे सफलता नहीं मिलेगी, कम से कम अनुभव तो मिलेगा, अरे उन्हें करने तो दो। लेकिन आप किसी भी व्यक्ति को कोई काम चालू करने से पहले ही यदि उसके काम को खत्म करवा दोगे तो उसके पास में सिर्फ और सिर्फ पछतावा रहेगा, आपका क्या भला हो जाएगा? दूसरे व्यक्ति का काम स्टार्ट न होने देने से आपको क्या फायदा हो जाएगा? तो इसलिए मैं उन लोगों से भी जो लोग जीवन में कुछ करना चाहते हैं उनसे भी कहूंगा, किसी नेगेटिव व्यक्ति की बात नहीं माननी है। उसकी नेगेटिव व्यक्ति की बात मानने से पहले सिर्फ ये देख लेना है कि जिस फील्ड की वो सलाह दे रहा है, क्या वो उस फील्ड में सक्सेसफुल है। यदि वो उस फील्ड में सक्सेसफुल नहीं है, उसकी सलाह कभी भी मत मानो। और ऐसे सलाहकारों को भी मैं कहना चाहूंगा जो फ्री की सलाह देने के लिए हर वक्त तैयार बैठे रहते हैं, कोई भी व्यक्ति उनके पास आ जाए, उनको बिल्कुल भी नॉलेज नहीं होगी तो भी फ्री की सलाह देने के लिए तैयार बैठे होते रहते हैं, बैठे रहते हैं। प्लीज आप लोग ये फ्री की सलाह देना बंद करिए और जो जीवन में कुछ करना चाहते हैं उन लोगों को आगे बढ़ने दीजिए। मुझे उम्मीद है आप लोगों को कहानी पसंद आई होगी। कहानी को जरूर लाइक कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा आपको कहानी कैसी लगी। बाकी आप लोगों से मुलाकात होगी अगली कहानी में। यदि चैनल पर पहली बार आप आए हैं तो इसको जरूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को हिट कीजिए, जिससे कि आने वाले नोटिफिकेशंस आप लोगों को मिल सकें, और इस कहानी को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर कीजिए, जिससे कि किसी की भैंस आने से पहले ही खत्म न हो जाए। धन्यवाद।